तो जी अभी तक हमने स्टार्ट किया था बजट। बजट के अंदर हमारे कितने पार्ट्स हैं सर? हमें एक फिक्स एंड flexible budget देखना है जो कि चल रहा है हमारा, फिर कैश बजट, फिर प्रोडक्शन बजट। इसके साथ साथ सेल बजट, परचेज बजट भी हमें देखना होगा। इन बजट के बाद हमने क्या देखा था सर? हमने देखा था बजट की थ्योरी। थ्योरी के बाद फिर हमने किया था बजट। आपको समझाया था कि कैपेसिटी कैसे निकाला जाता है। आपको सर्टेन परसेंटेज की कैपेसिटी दे रखा हो, निकालने का तरीका होता है डिवाइडेड बाय परसेंटेज इनटू में रिक्वायर परसेंटेज। ये फॉर्मेट देख लिया था हमने, variable, semi variable, fix. Variable तो वो जो प्योरली चेंज होता रहेगा यूनिट के साथ, सेमी वेरिएबल के अंदर कुछ परसेंटेज पार्ट फिक्स रहेगा और फिक्स कॉस्ट के अंदर टोटली फिक्स रहने वाला है। टोटल कॉस्ट निकाल देंगे, बस बजट बताना है, इस पर कोई डिसीजन मेकिंग नहीं करनी है। एक क्वेश्चन आपके बुक का 2.4 किया था, आपकी किताब में है ये सारे भी क्वेश्चन, तो मैं आप सभी को बोलूँगा कि आप सभी ने अगर बुक ले रखा है एम एन अरोरा तो बहुत अच्छी बात है। मैंने पीडीएफ भी डाल दिया इनफैक्ट, तो सो that मैं आप सभी को यही कहना चाहूँगा कि जी ये जो बुक है ले लें ताकि हार्ड कॉपी बेटर रहेगा। इसके बाद आते हैं हम आगे। आज एक और क्वेश्चन करेंगे 2.5, एक और क्वेश्चन करेंगे 2.5 और 2.5 देखते हैं, पढ़ लेते हैं पहले। क्या कहता है, prepare flexible budget production 80% capacity और 100% कैपेसिटी एक्टिविटी बेस्ड। आगे कहता है फॉलोइंग इंफॉर्मेशन गिवन, प्रोडक्शन हमारा 50% कैपेसिटी पे है 5000 यूनिट का। सर 50% कैपेसिटी पे 5000 यूनिट है, मैं यहाँ पे यूनिट लिख देता हूँ, यूनिट 5000, ठीक है ना, यूनिट जो है वो है 5000। चलिए सर, तो 80% कैपेसिटी पे कितना होगा? तो सर 5000 डिवाइडेड बाय 50, और पहले एक बार 100 निकाल लो, तो ये कितना आ जाएगा सर? ये आ जाएगा 10,000, 100%। तो 80% पे आ जाएगा हमारा 8000, थोड़ा थिकनेस बढ़ा लेते हैं 8, और 100% पे 10,000। कहता है 80% पे रॉ मटेरियल 80 पर यूनिट है सर, तो वेरिएबल कॉस्ट आ जाएगा हमारा, वेरिएबल कॉस्ट। उसके बाद हम ले लेंगे semi variable cost, semi variable cost, इसके बाद ले लेंगे फिक्स कॉस्ट, ठीक है। अब सबसे पहले बोलता है रॉ मटेरियल, सर रॉ मटेरियल कितने हैं? रॉ मटेरियल की बात चल रही है तो रॉ मटेरियल कितने हैं सर? रॉ मटेरियल 80 पर यूनिट है, तो 5000 को 80 से मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। 5000 इंटू में 80, 4 लाख रुपए। ऐसे ही इसका आ जाएगा 8000 इंटू में 8640 और ये आ जाएगा 8 lakh. Direct labour, direct labour sir direct labour कहता है पचास रुपये है तो पचास ढाई लाख, ये आ जाएगा चार लाख और ये आ जाएगा पाँच लाख। कैसे आया पता है ना, पचास रुपये है तो पचास से मल्टीप्लाई मैंने हर यूनिट को कर दिया है। इसके बाद कहता है सर डायरेक्ट एक्सपेंस पंद्रह रुपये पर यूनिट। डायरेक्ट एक्सपेंस, यहाँ पे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट से मतलब नहीं है, बस आपने बजट बनाना है उसके हिसाब से flexible budget है तो बस टोटल कॉस्ट पे चलेंगे। तो पंद्रह तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड, आठ हज़ार इंटू पंद्रह, वन ट्वेंटी और वन फिफ्टी। इसके बाद कहता है फैक्ट्री एक्सपेंस कुछ पार्ट फिक्स कुछ वेरिएबल, तो यहाँ पे आ जाएगा फैक्ट्री एक्सपेंस। सर कहता है सर फैक्ट्री फिफ्टी परसेंट हमारा फिक्स है, तो फिफ्टी परसेंट फिक्स है ना, तो यहाँ फिक्स्ड और वेरिएबल। फिक्स्ड हमारा फिफ्टी परसेंट है तो पचास हज़ार का फिफ्टी परसेंट फिक्स बोल रहा है ये, तो इसका मतलब सर पच्चीस हज़ार तो फिक्स है, बाकी पच्चीस हज़ार वेरिएबल है। तो पहले मैं फिक्स वाले पार्ट को पच्चीस पच्चीस हज़ार तीनों एक्टिविटी के जगह पे, मतलब तीनों कैपेसिटी लेवल पे लिख दूंगा। अब कहता है सर पच्चीस हज़ार रुपये हमारा वेरिएबल भी है, तो सर वेरिएबल पच्चीस हज़ार पाँच हज़ार यूनिट पे है, तो वेरिएबल कॉस्ट आ जाएगा हमारा पाँच रुपये पर यूनिट। वेरिएबल कॉस्ट आ जाएगा हमारा पाँच रुपये पर यूनिट। पच्चीस हज़ार डिवाइडेड बाई पाँच हज़ार, पाँच रुपये। तो अब इसके हिसाब से वेरी करेगा, तो ये तो पच्चीस आ गया देखो, और आठ पंचे चालीस हज़ार आ जाएगा और ये पचास हज़ार आ जाएगा। समझे बात को सर? इसमें मैं देख पा रहा हूँ फिक्स कॉस्ट है ही नहीं, तो हटा देते हैं इसको। इसके बाद आगे आ जाते हैं admin expense, sixty percent part fix है। कुछ बच्चों को डाउट हो सकता है, पूछ लेना अभी मुझसे। एडमिन एक्सपेंस तो फिक्स पहले लिख लेते हैं और वीसी लिख लेते हैं। तो कहता है सर एडमिन एक्सपेंस है कितना हमारा, साठ हज़ार। साठ हज़ार में से सिक्सटी परसेंट यानी छत्तीस हज़ार तो फिक्स है और बचा चौबीस हज़ार वीसी है। तो पहले छत्तीस हज़ार फिक्स को तो लिख ही लें और छत्तीस हज़ार। और वीसी की बात करते हैं तो वीसी का हमें ना यूनिट निकालना पड़ेगा कि सर चौबीस हज़ार है और ये पाँच हज़ार यूनिट पे है तो चौबीस हज़ार है और ये पाँच हज़ार यूनिट पे है तो फोर पॉइंट एट आ गया। सर फोर पॉइंट एट से हर जगह पे, यहाँ पे तो चौबीस ही रहेगा और फोर पॉइंट एट ये अड़तालीस हज़ार हो जाएगा और सर फोर पॉइंट एट इंटू आठ हज़ार ये आ जाएगा अड़तीस चार सौ, अड़तीस चार सौ। ठीक है, चलिए सर अब फिर से हम काम कर लेते हैं अपना। ये टोटल, टोटल आ गया हमारा चार लाख पच्चीस लाख सत्तर हज़ार, सात लाख पच्चीस हज़ार। इधर टोटल पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, सर ये आ गया एक दस, एक दस। और थोड़ा थोड़ा नीचे चलते हैं, टोटल बजट निकालना है, ए प्लस बी कर देंगे, टोटल ए प्लस में बी, यानी ए इसको दे दिया बी इसको दे दिया, तो एक दस प्लस सात पच्चीस, ये आ गया आठ पैंतीस, करेक्ट। अब दूसरे का देख लेते हैं, छः चालीस, चार लाख, एक लाख बीस हज़ार, एक लाख ग्यारह लाख साठ हज़ार, पच्चीस हज़ार, चालीस हज़ार, छत्तीस हज़ार, अड़तीस चार सौ, one thirty nine four hundred plus ग्यारह लाख साठ हज़ार, बारह लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ, eight lakh, five lakh, eight lakh, fourteen lakh fifty thousand, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, वन फिफ्टी नाइन प्लस में फोर्टीन लाख पचास हज़ार, one six zero nine डब ट्रिपल ज़ीरो। तो सर ये क्वेश्चन का आंसर था टू पॉइंट फाइव, इसका बजट का आंसर आ गया। इसमें डाउट है तो बताइए आप, इसमें डाउट है तो बताएँ, जल्दी जल्दी बताएँ फटाफट, नहीं तो फिर अगले क्वेश्चन पे चलें एक और।
डाउट है तो बताइए फटाफट। वॉइस आ रही है आप सभी को? कौन कौन बच्चे हैं ऑनलाइन देख लेते हैं। गौरव, विवेक, संजना, वॉइस आ रही है तो बताइए, डाउट है तो। चलें अगले क्वेश्चन पे। अगला एक और क्वेश्चन देखते हैं 2.3 प्रॉब्लम का। आप सभी बताइए, आपको पीडीएफ क्वेश्चंस मिल गए थे प्रैक्टिस के लिए? वैसे ई बुक मैंने पूरा डाल दिया है और ई बुक में आपके सारे चैप्टर वाइज उसमें डले हुए हैं। पूरा महेश्वरी जो मित्तल है, महेश्वरी मित्तल कह रहा हूँ, एम एन अरोड़ा की पूरी बुक डाल दी है मैंने, तो बुक ही है वो, आप पीडीएफ में कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा लिया जाए? सोलह इक्कीस तेरह जीरो, ये तो हमने भी निकाला है। एक बार टोटलिंग चेक कर लेते हैं। हाँ कुछ और आ रहा है। सिक्स सिक्स।
एक मिस्टेक्स कर दिया हमने इस क्वेश्चन में। और मिस्टेक क्या है, वही चीज़ मैं देख रहा था। इसने कहा है, देखो मेरे दिमाग से भी निकल के आपको भी ध्यान देना है कि सर सिक्सटी परसेंट पार्ट वेरिएबल है, यानी ये वाला पार्ट वेरिएबल है और ये वाला पार्ट फिक्स्ड है। इस एरर को फटाफट से मैं यहाँ ठीक कर देता हूँ। तो ये जो फिक्स है ना, ये फिक्स नहीं है, ये वेरिएबल था, तो यहाँ पे आ जाएगा फिक्स में चौबीस हज़ार, जिसकी वजह से पूरे डिजिट चेंज हो जाएंगे। और अब निकालेंगे हम क्या, ऊपर छत्तीस हज़ार डिवाइडेड बाई पाँच हज़ार। आप लोगों ने भी ध्यान नहीं दिया। सेवन पॉइंट टू आएगा, that is point two, seven point two. यहाँ पे तो ये तो छत्तीस आ जाएगा इंटू में आठ हज़ार सत्तावन सत्तर हज़ार तो पचास हज़ार ग्यारह लाख एक दस पच्चीस चौदह लाख प्लस ये क्या जाएगा तेरह जीरो पच्चीस हज़ार पचास हज़ार चौबीस एक लाख इकहत्तर हज़ार प्लस चौदह सोलह लाख एक लाख दस आठ पैंतीस, इस पे तो फर्क नहीं पड़, थोड़ा करेक्शन कर दिया मैंने। देखो मैं रिपीट कर देता हूँ, मैंने क्या कर दिया था पहले, यहाँ 50% मैंने देखा था और इसको भी 50% ये फिक्स है, इसको भी फिक्स मान लिया। तो अब यहाँ पे चेंजेस क्या हुआ सर, यहाँ पे चेंजेस मैं पूरा दिखा देता हूँ सर। साठ हज़ार रुपये की कॉस्ट थी, इसमें से 60% वेरिएबल है, दैट इज छत्तीस हज़ार, और चौबीस हज़ार रुपये आपका फिक्स होगा। फिक्स तो हर लेवल पे देखिए फिक्स है, वेरिएबल है, इसको डिवाइड पाँच हज़ार यूनिट से करेंगे तो सेवन पॉइंट टू पर रेट आ गया। हर किसी को सेवन पॉइंट टू से मल्टीप्लाई करके दोबारा कैलकुलेशन हमने कर लिया है, जो कि पहले हमने क्या सोचा था, मेरे दिमाग से निकल गया था, मैंने इसको वेरिएबल की जगह फिक्स मान लिया था। क्लियर है अब आपको साक्षी? क्लियर है साक्षी? अभी आपके पास नोटिफिकेशन आया है, पहले यहाँ तक देखिए, क्लियर है ये? विवेक आपका क्या डाउट है, एक बार हैंड रेज कर दीजिए, मैं ले लेता हूँ।